अबधेड़ शुगुर हम जो चीमिष्टमाल करते हैं इसकी आपिसीं फ़ेलियू कुछ नहीं हा इसमें इसमें वाइटमेंश लेड़ा नहीं होते हैं मिन्डऱ् साथ हैं सिरफ इसमें कैलोरीज इंक्रीज होती है है energy बनती है इंस्टंट energy जैसे बन सकती है लेकं के इस लोगों को कितना शुगर लेना है वो डिपेंड करता है क्योंकि जो added sugars लेते हैं ज्यदा उड्रेंक्स लेते हैं या चाय में शुगर ड लेना उन में क्या उन के chances एक या तो तोथ डिके हो जाता है, कैरीज वगरा जादा उससे बनता है, वाउंड हीलिंग पोर हो जाता है, यनि कि जल्दी जखमे ठीक नहीं होती है, एक्नी मूँ पे कुछ दाने निकल सकते हैं, एक्नी जहां पे जखम निकल गी तो जखम ठीक नहीं होती है और खासकर जिसम में कई फोड़े वगरा निकल सकते हैं, इस तरह इम्यून सिस्टम भी डाउन हो जाता है, और बार बार इंफेक्शन होने के चांसे बढ़ते जाते हैं, इसलिए बेतर है कि सिर्फ पांच परसंट जो है अडिट शुगर्स होनी चाहिए, एक शक्स चबिस गंटे में छे चमच ची एड़ शुगर्स जो लोग शुगर्स नहीं लेंगे उनके तो और ज्यादा बेनिफेट्स हैं, उनका वांट हीलिंग एजी हो जाएगा, उनको चांसेजा फ्रीकरेंट इंफेक्शन नहीं होगी, उनका बेली फैट ज्यादा नहीं होगा, और साउंड स्लीप होगी, हंगर बगर नहीं होता है, एपिटैट ठीक रहती है, शुगर एक क्रेविंग है, उसमें जितना शुगर वाले चीज़ी लेंगे इतना उसके बाद रिफ्लेक्स ली उसमें डियाइडरेशन जैदा होती है, क्योंकि शुगर्स यह से पानी को स्क्वीज करते हैं, निचोड़ती ह और क्रेविंग और शुगर्स की ज़रूर पड़ती है, फीमेल तकरीबन 20 ग्राम शुगर एक दिन में लेती हैं, यनिके 5 चमच, तो 5 चुके 20 आप देख लीजिए, इस तरीके से जो बचे हैं तकरीबन 4 चमच, 20 गंटे में शुगर ले लेते हैं, तो इन चीजों को थोड 720 ग्राम होते हैं, और इस तरीके से अगर एक साल में कल्कुलेट करेंगे, 720 x 12 तो 8,640 ग्राम तकरीबन 25 के लिए जएदा चीनी हम एक साल में इस्तमाल करते हैं, कुछ लोगों को मालूम ही निहीं होता है, जएदा चीनी इस्तमाल करते हैं, इसलिए मेरा ये फोकुस या ड तो क्विट कर लेते हैं, एवन आर्टिफिशल स्वीटनर स्विनी लेते हैं, अपनी हैल्थ को मेंटेन करने के लिए, अबेस्टी को अवर कम करने के लिए, टोथ डिकेस को, साउंड स्लीप के लिए, क्रेविंग फार शुगर कम करने के लिए, और डिहडेशन को अवर कम क करने के लिए आप ट्राइ कर दो देख लो के शुगर ना लेना एक अच्छी चीज है तो नॉट अनली किया डिरेक्ट शुगर से डायबडीस होगा यस डायबडिक्स को कैलरीस कांशिस होना है उनको शुगर वाले चीजें कम लेनी तो इत्वाज अल अलबॉट हो टो टो टे